Hello friends, welcome back to Garbh Guru. मैं dr priyanka yadav और आज हम बात करेंगे pregnancy के दौरान इस बारिश के सीज़न में आपको क्या-क्या चीज़ें खाने में अवॉइड करनी चाहिए। जी हाँ, कुछ चीज़ें monsoon में आपको और आपकी pregnancy को दिक्कत कर सकता है। यदि आप उसको खाना चाहते तो उसका रूप बदल के खाना पड़ता है, यानी कि वो सेम चीज़ नहीं खा सकते, उसके ऊपर प्रोसेस करके, जैसे कि स्प्राउट्स। अब स्प्राउट्स रहेंगे वो बहुत ही हेल्दी है, प्रोटीन के लिए बहुत ही अच्छा, वेजिटेरियन लोगों के लिए रहेगा। लेकिन यदि आप monsoon में pregnancy के दौरान स्प्राउट्स खाएंगे, स्पेशली कच्चे स्प्राउट्स, बिल्कुल मना करेंगे हम, क्योंकि देखो कच्चे स्प्राउट्स आपको प्रोसीजर पता है कि उसको वहाँ पे भिगो के रखना पड़ता है। तो इस बारिश के मौसम में उसके अंदर वहाँ पर बैक्टीरियल ग्रोथ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो बारिश के मौसम में आप जैसे अभी स्प्राउट्स है आप उसको तुरंत खाएंगे कच्चा, बिल्कुल या सोते करके भी नहीं खा सकते, उसको प्रॉपर वॉश करके फिर आप, अ, दो तीन सीटी मारो, प्रॉपर कुक करके ही खा सकते हैं। तो इस तरह से आपको कुछ और चीज़ें भी हम आगे बताने वाले हैं, वो आप बारिश के मौसम में pregnancy के दौरान नहीं खा सकते, खाने से दिक्कत बढ़ती है। तो स्प्राउट्स जैसे हमने बताया बहुत ही फ़ायदा करता है, लेकिन जैसे हम सलाद के तौर पे खा सकते हैं ऐसे नहीं खा सकते, उसको पका के प्रॉपर सब्जी बना के खा सकते हैं। सेम दूध में है, दूध भी काफ़ी सारे घर देखो, या मेगा सिटी की बात नहीं हो रही, मेगा सिटी में तो वहाँ पे अवेलेबल ही नहीं होगा, कोई कोई चीज़ों, अ, जगह पर आपको मिलेगी। लेकिन जो रूरल एरिया है वहाँ पे खुद का फार्म रहता है, तो जो दूध रहता है वो काफ़ी सारे लोगों के हैबिट रहती है। स्पेशली मैंने खुद देखा, क्योंकि मेरे, अ, जो मम्मी के गांव थे वहाँ पे ये बहुत ही ज़्यादा प्रचलित थी चीज़ें। तो जैसे ही वहाँ पे दूध निकालते हैं गाय में से, वो तुरंत ऐसे ही पी लेते हैं, क्योंकि उसको माना जाता है कि बहुत ही अच्छा उसका फ़ायदा रहता है। लेकिन यदि आपकी pregnancy है तो आप कच्चा दूध नहीं पी सकते, उसको पाश्चराइज्ड करने के बाद ही पी सकते हैं, या फिर उसको उबाल के फिर वहाँ पे ठंडा होने के बाद आप पी सकते हैं। तो दूध भी आप कच्चा दूध नहीं पी सकते। किसी को दूध से दिक्कत आ रही हो तो उसका दही आप बना के, आ, खा सकते हैं, लेकिन आपको डेयरी प्रोडक्ट pregnancy के दौरान लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। उसी तरह से फिश का रहता है, फिश भी आप वहाँ पे अच्छे से धो के उसको पका के फिर ही खा सकते हैं। सेम सारे सी फूड, जो भी सी फूड आप खाना चाहते हैं, पहले तीन महीने में जनरली सी फूड को अवॉइड करने के लिए बोलते हैं, और पूरी pregnancy के दौरान किसी भी हाई मर्क्यूरी वाली फिश को लेने के लिए तो मना ही करते हैं। लेकिन यदि आप सी फूड, फूड भी खाना चाहते हैं तो किसी भी तरह का सी फूड आप रो नहीं खा सकते, उसको प्रॉपर पका के फिर खा सकते हैं। सेम है सब्जी में, सब्जियां भी वहाँ पे आप कच्ची नहीं खा सकते, सब्जियां भी आप उसको पका के खा सकते हैं। यदि सलाद भी खाना चाहते हैं तो प्रॉपर उसको थोड़ा सोते करके वहाँ पे वो थोड़ा पक जाए, फिफ्टी परसेंट पक जाए, बाद में खा सकते हैं। कच्चा सलाद भी आप pregnancy के ये रेनी सीजन में अवॉइड करो तो अच्छा। उसका एक कारण ये भी रहता है कि डाइजेशन पावर हमारा monsoon में बहुत ही कम हो जाता है। नॉर्मल लोगों को भी कुछ कुछ चीज़ें नहीं पचती है, आपको भूख ज़्यादा लगेगी, आपको तली हुई चीज़ें, पकौड़े वगैरह, स्पाइसी चीज़ें, वो सब चीज़ें खाने का बहुत ज़्यादा मन करेगा, लेकिन इंडाइजेशन उतना ही इस सीज़न में ज़्यादा रहेगा। गैस, एसिडिटी, डकार आना, कब्ज रहना, इंडाइजेशन होना, डायरिया हो जाना, पाइल्स की दिक्कतें इस सीज़न में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, फिशर की दिक्कत बढ़ जाती है। तो आप यहाँ पर डाइजेशन पावर आपका ऑलरेडी कम होता है, यदि आप उसमें ये फ्राइड चीज़ें या स्पाइसी चीज़ें खाएंगे, कच्ची चीज़ें खाएंगे तो आपको और ज़्यादा दिक्कत करेगी। और तो आप जो भी सब्जी या जो भी खाना चाहे उसको भी आप पका के या थोड़ा सोते करके खा सकते हैं। फ्रूट्स फ्रूट्स सारे खा सकते हैं, लेकिन प्रॉपर तरीके उनको भी वॉश करना है, क्योंकि वहाँ पे गंदगी ज़्यादा रहती है। अब बाहर से लेके आएंगे उसके ऊपर मक्खियाँ वगैरह रहेगी, आप उसको ऐसे खा लेंगे दिक्कत देगी। तो उसको प्रॉपर तरीके से आप वॉश, जैसे हम वो क्वारंटाइन में कैसे हर एक चीज़ को जैसे ही लेके आते थे पहले प्रॉपर वॉश करते थे, बाद में खाते थे। सेम pregnancy में भी, भी आपको यही करना है, उसको प्रॉपर तरीके से थोड़ा नमक डाल के फिर उसको थोड़ी देर रखिए सारे फ्रूट्स को, उसमें विनेगर डाल सकते हैं, उसको रखिए ताकि उसके ऊपर जो रहती है चिकास वगैरह सब निकल जाता है। गर्म पानी में थोड़ा विनेगर डाल के उसको रखिए दस पंद्रह मिनट, फिर आप उसको अच्छे नॉर्मल पानी में वॉश करके फिर खाइए, तो बहुत ही अच्छे से ये आपको फ़ायदा करेगा, इंडाइजेशन कम करेगा, डायरिया वगैरह कम करेगा। तो फ्रूट्स का भी ऐसा है। फिर आपने दोपहर में बनाई चीज़ें रात में नहीं खा सकते कि फ्रिज में रख दी है मैं कल खाऊंगी रात में खाऊंगी, ऐसा नहीं खा सकते। जैसे अभी बना अभी खा लो, फिर बात ख़त्म। उसी तरह से बाहर की चीज़ें नहीं खा सकते, बाहर तो ऐसी रहेगी सब चीज़ें। स्पेशली स्ट्रीट फूड आप नहीं खा सकते, क्योंकि स्ट्रीट फूड होती है बाहर, यहाँ पे इतनी गंदगी, यहाँ पे चीज़ें बन रही होती है। तो स्ट्रीट फूड के लिए तो हंड्रेड परसेंट बिल्कुल नहीं, घर पे बना के आप जो भी खाना चाहे। ऐसा नहीं है कि मेहंदी वाली चीज़ें नहीं खानी है या आपको वहाँ पे ये नहीं खाना, ये नहीं, सब खा सकते pregnancy के दौरान, कभी कभार खा लो कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन स्ट्रीट फूड नहीं खा सकते। सेम चीज़ें आप वहाँ पे घर पे बना के खा सकते हैं या अच्छी जो पैक्ड रहती है होटल वगैरह प्रॉपर वहाँ पे खा सकते हैं।
और उसमें भी आप ना खाओ तो अच्छा है, क्योंकि मैंने अभी बताया रात का सुबह में, सुबह का रात का सब जगह पर चलता ही रहता है। तो फ्रेश खाना आपको खाना है तो बाहर की स्पेशल इस सीज़न में आप चीज़ें अवॉइड कीजिए। उसी तरह से अंडा अंडा भी आप पका के खा सकते हैं, किसी को हैबिट रहती है। स्पेशली ये pregnancy के दौरान लेडी तो कम ही करेगी, लेकिन जो लोग स्पेशली बॉडी बनाते हैं उन लोगों को ये ज़्यादा रहता है। फिर भी बता दें कि अंडा भी आप कच्चा दूध में मिक्स करके जो पीते हैं उस तरह से नहीं पी सकते, उसको भी आप किसी भी फॉर्म में बॉयल या ऑमलेट जो भी किसी भी फॉर्म में पका के खा सकते हैं। फिर जो चीज़ें रहती है जैसे अल्कोहल नहीं खा सकते, फिर आप टोबैको वगैरह नहीं खा सकते, वो तो जनरल है, लेकिन फिर भी बता दूँ कि अल्कोहल आपको इस सीज़न में बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। टोबैको यूनिफॉर्म में आप नहीं ले सकते। कैफीन भी आपको कम लेना है, दिन में दो कप कॉफ़ी पियेंगे चलेगा, दो कप चाय पियेंगे चलेगा, लेकिन ज़्यादा मात्रा में सीज़न ही ऐसी है, जैसे बारिश हुई चाय पकौड़े का मन करेगा, तो कैफीन चाय कॉफ़ी आपको कम रखना है। बाकी pregnancy के दौरान सब खा सकते हैं, मॉडरेट अमाउंट में थोड़ा थोड़ा करके खाइए। अभी थोड़ा खाया, फिर दो घंटे बाद थोड़ा खाया, फिर दो घंटे बाद थोड़ा खाया, तो एक साथ बहुत ही ज़्यादा है अब मैं नहीं खा पाऊँगी, वहाँ तक नहीं जाना है, थोड़ा जगह बाकी रख के फिर इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके थोड़े थोड़े ड्यूरेशन में आप खाएंगे तो आपको इंडाइजेशन की इतनी दिक्कत नहीं रहेगी। इसमें से कुछ भी क्वेश्चन है, कुछ भी क्वेरी आप कमेंट कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं। Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे भी Q and A live sessions होते रहते हैं। तो चलिए फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे। video को लाइक कीजिएगा, सबसे ज़्यादा शेयर कीजिएगा और Subscribe नहीं किया garbh guru को तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल फ्री ऐसे वीडियोज़ हम लाते रहेंगे। चलिए फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे, तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.